हिंदी विभाग ने बहुत ही प्रगतिशील ढंग से, बहुत ही आगे जाकर जो एकदम समाज और साहित्य के अध्ययन का अछूता किंतु नवीन विषय है, उसे अपने पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाया है। तीन प्रश्न पत्र शामिल किए, जिनमें एक है सिनेमा और हिंदी साहित्य, जो कभी नहीं पढ़ाया जाता था। सिनेमा और हिंदी साहित्य इसके पहले भी नहीं रहा, इधर दो वर्षों से वो पाठ्यक्रम जुड़ा है। सिनेमा और हिंदी साहित्य, हिंदी पत्रकारिता और लोकप्रिय साहित्य, ये तीन पेपर है। इन तीन पेपर में बच्चे को किसी एक पेपर का चयन करना है। ये तीनों पेपर ऐसे हैं जिनका संबंध मीडिया से है। लोकप्रिय साहित्य हमारे समाज का एक रूपक है, हमारे समाज का एक महत्वपूर्ण अंग है। समाज की जो विसंगतियां हैं, विडंबनाएं हैं, समाज का जो खराब पक्ष है वो भी वहाँ दिखाई देता है, जो अच्छा पक्ष है वो भी दिखाई देता है। तो हम अपने विद्यार्थी को समाज का यदि वो रूपक है लोकप्रिय साहित्य, तो हमारी योजना ये थी कि पहले वो बच्चा लोकप्रिय साहित्य के समाजशास्त्र को समझे कि ऐसा साहित्य अगर लोकप्रिय है तो क्यों है, उसकी लोकप्रियता के आधार क्या है। मधु शर्मा ने वर्दी वाला गुंडा के लिए कहा था, लिखा था, अखबारों में आया था कि उसकी आठ करोड़ से अधिक प्रतियां छप चुकी हैं। तो आप ये देखिए कि एक ऐसा उपन्यास जिसके पढ़ने वाले लोग करोड़ में हैं, तो क्या है उसका कारण। हम किसी भी रचना को, किसी भी साहित्यकार को जब पढ़ते हैं तो पढ़ने का उद्देश्य ये नहीं होता है कि हम उसको महिमा मंडित कर रहे हैं। उद्देश्य सिर्फ ये होता है कि हम उस उस रचनाकार, उस रचना के बहाने अपने समय की पीढ़ी को, अपने समय की रचनात्मकता को, अपने समय के महत्वपूर्ण संदर्भों से अपने समय के विद्यार्थियों को अवगत कराएं। हिंदी निरंतर बढ़ रही है, विकसित हो रही है और विश्व में और एक वैश्विक भाषा बनने की ओर अग्रसर है। तो इस इसके लिए हमारी फिल्मों की भूमिका है, हमारे महत्वपूर्ण कालजयी रचनाकारों की भी भूमिका है। तो ऐसे लोकप्रिय रचनाकारों की भी भूमिका है जिन्होंने हिंदी को एक बड़े पैमाने पर, एक बड़ी समाज के समक्ष विस्तार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। देवकी नंदन खत्री का नाम, गोपाल राम गहमरी का नाम, इन लोगों ने बहुत सारे जासूसी और तिलस्मी उपन्यास लिखे। चंद्रकांता एक ऐसा ही उपन्यास है। और आपको मैं बताऊं कि हमारे आलोचकों ने, हमारे रचनाकारों ने ये बात कही है कि उस समय लोगों ने चंद्रकांता को पढ़ने के लिए हिंदी सीखी, तो इससे चंद्रकांता एक लोकप्रिय रचना है।
वर्दी वाला गुंडा भी एक लोकप्रिय रचना है, लेकिन धर्मवीर भारती की वह रचना बहुत लोकप्रिय रही है। स्टॉल पर तमाम लोग खरीदते हुए, पढ़ते हुए पाए जाते हैं। आज भी आप प्रतियां देखेंगे तो इन इनकी बहुत सारी प्रतियां छपती हैं और बिकती हैं। तो फिल्मों के माध्यम से भी उनका विकास होता है। तो प्रेमचंद की चेतना का अपना अपनी जगह है और इन फिल्मों की अपनी दुनिया है। आप देखती होंगी कि बाहर से अभी आ, मैं आपको बताऊं कि लगभग 16-17 वर्ष पहले की बात है, गोरखपुर विश्वविद्यालय में जापानी विद्यार्थियों का एक दल आया था। मुझे उन उन्हें इसी गोरखपुर विश्वविद्यालय के दीक्षा भवन में अपनी प्रस्तुति करनी थी। वो सब हिंदी के विद्यार्थी थे, लेकिन उन विद्यार्थियों ने क्या प्रस्तुत किया, फिल्मों के एक एक लाइन के गाने।
नमस्कार, मैं अनन्या मिश्रा और आप देख रहे हैं Janta Junction News. इस वक्त मैं गोरखपुर के विश्वविद्यालय में मौजूद हूँ और हमारे साथ हिंदी विभाग के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर दीपक प्रकाश त्यागी जी मौजूद हैं। हम आपको बता दें कि आ, हिंदी विभाग में जो बच्चे परास्नातक में जो अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, चौथे सेमेस्टर में उनको कुछ उपन्यास शामिल किए गए हैं जिससे वो पहले वंचित थे और पढ़ा नहीं करते थे, जिसको अब शामिल किया गया है। और इसी विषय पे आज हम विभाग विभागाध्यक्ष जी से सारी जानकारी लेंगे कि कि, कि पहले क्यों नहीं इसको शामिल किया गया था और अब शामिल करने के पीछे का वजह क्या है, इससे बच्चों को क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो सबसे पहले सर, चैनल पे आपका स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद अनन्या जी। आ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारे हिंदी विभाग ने बहुत ही प्रगतिशील ढंग से, बहुत ही आगे जाकर जो एकदम समाज और साहित्य के अध्ययन का अछूता किंतु नवीन विषय है, उसे अपने पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाया है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अनेक ऐसे विषय हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे यहाँ एमए का जो पाठ्यक्रम हम लोगों ने नई शिक्षा नीति के अंतर्गत तैयार किया, उसमें जो मुख्य उद्देश्य था, मुख्य काम था, वो था एक उसके अंदर स्किल डेवलपमेंट हो, उद्यमिता और नवाचार के प्रति वो जागरूक हो, तथा इसके साथ साथ विद्यार्थी के अंदर एक रचनात्मक कौशल विकसित हो। तो इस ढंग से हम लोगों ने अपने पूरे पाठ्यक्रम को डिजाइन किया। विश्वविद्यालय के माननीय कुलपति ये बराबर हम लोगों से कहते रहे हैं कि अपने पाठ्यक्रम को देश विदेश के तमाम महत्वपूर्ण विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रम के अनुकूल बनाएं, और उस क्रम में, उस कड़ी में हम लोगों ने अपना ये पाठ्यक्रम डिजाइन किया। इस डिजाइन करने में मैं आपको ये बता दूं कि इस पाठ्यक्रम में हम लोगों ने न सिर्फ लोकप्रिय साहित्य, इस इस पर्चे का नाम लोकप्रिय साहित्य है, लोकप्रिय साहित्य को शामिल किया। ये हमारा चौथे वर्ष का, चौथे सेमेस्टर का एमए अंतिम वर्ष का जो चौथा सेमेस्टर है, इस चौथे सेमेस्टर में हमने विद्यार्थी के समक्ष तीन विकल्प रखे।
जाहिर सी बात है, जो बच्चे पीजी में आते हैं उनका उद्देश्य रिसर्च होता है या किसी आगे की अध्ययन के लिए होता है। तो ऐसे विद्यार्थियों के समक्ष उन्हें अन्य तमाम अवसर उपलब्ध कराने के लिए हम लोगों ने अंतिम सेमेस्टर में तीन प्रश्न पत्र शामिल किए, जिनमें एक है सिनेमा और हिंदी साहित्य, जो कभी नहीं पढ़ाया जाता था। सिनेमा और हिंदी साहित्य इसके पहले भी नहीं रहा, इधर दो वर्षों से वो पाठ्यक्रम जुड़ा है। सिनेमा और हिंदी साहित्य, हिंदी पत्रकारिता और लोकप्रिय साहित्य, ये तीन पेपर है। इन तीन पेपर में बच्चे को किसी एक पेपर का चयन करना है। ये तीनों पेपर ऐसे हैं जिनका संबंध मीडिया से है। हम सब जानते हैं कि मीडिया का और साहित्य से बहुत घनिष्ठ रिश्ता है, इसलिए साहित्य पढ़ने वाला विद्यार्थी मीडिया और समाज और में रह रहे तमाम अन्य जो अनुशासन है उससे वो परिचित हो, इसलिए हम लोगों ने इसे शामिल किया है। और आगे जब हम फोर प्लस वन बनाएंगे तो फोर प्लस वन में भी इसको हम एक नए रूप में शामिल करने का हम लोगों का विचार रहेगा।
और सर, जिस तरह से वेद प्रकाश शर्मा जी का जो उपन्यास जो वर्दी का गुंडा, इस तरह से कुछ वर्दी वाला गुंडा, इस तरह, हाँ, वर्दी वाला गुंडा इस तरह से कुछ है ना, तो उनकी पत्नी जो है मधु, उनका कहना ये है कि मेरठ में तो आ, मतलब हमारे साहित्य का मांग था ही, और तमाम और झारखंड में भी मांग था, तमाम ऐसे और जगह हैं जहाँ पे मांग था, लेकिन गोरखपुर विश्वविद्यालय में जुड़ जाना ये हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। इसको लेकर क्या कहना चाहिए?
जी, मैं आपको बताऊं, जिस तरह से ये खबर आई और मीडिया में ये खबर बनी, सबसे पहले इस खबर को दैनिक जागरण ने छापा और मुझे लगता है कि लगभग वो खबर ऑल एडिशन थी, क्योंकि तीन चार एडिशन की जानकारी मुझे है। तो यह इतनी महत्वपूर्ण बात थी कि लोकप्रिय साहित्य हमारे समाज का एक रूपक है, हमारे समाज का एक महत्वपूर्ण अंग है। समाज की जो विसंगतियां हैं, विडंबनाएं हैं, समाज का जो खराब पक्ष है वो भी वहाँ दिखाई देता है, जो अच्छा पक्ष है वो भी दिखाई देता है। तो हम अपने विद्यार्थी को समाज का यदि वो रूपक है लोकप्रिय साहित्य, तो हमारी योजना ये थी कि पहले वो बच्चा लोकप्रिय साहित्य के समाजशास्त्र को समझे कि ऐसा साहित्य अगर लोकप्रिय है तो क्यों है, उसकी लोकप्रियता के आधार क्या है, उसकी लोकप्रियता के पीछे व्यक्तियों का दृष्टिकोण क्या है, समाज क्या सोचता है। तो इसलिए यह उच्च अध्ययन के क्षेत्र में इसको शामिल करने का विचार आया। और मधु शर्मा का नाम आपने लिया, उनका बयान भी आया था कि ये हमारे लिए गौरव का विषय है। और मैं आपको बता दूं, तमाम लोकप्रिय रचनाकारों ने, जिन्हें हम अभी पढ़ते पढ़ाते नहीं हैं, लेकिन उन पर रिसर्च हो रही है, उन पर लिखा पढ़ा जा रहा है। बहुत पहले से साहित्य के समाजशास्त्र की बात करने वाले अनेक महत्वपूर्ण आलोचकों ने, गुलशन नंदा, वेद प्रकाश शर्मा और पाठक, इन सब पर बहुत लिखा पढ़ा है और इन इन पर विचार भी किया है। तो मधु शर्मा ने वर्दी वाला गुंडा के लिए कहा था, लिखा था, अखबारों में आया था कि उसकी आठ करोड़ से अधिक प्रतियां छप चुकी हैं। तो आप ये देखिए कि एक ऐसा उपन्यास जिसके पढ़ने वाले लोग करोड़ों में हैं, तो क्या है उसका कारण? हम किसी भी रचना को, किसी भी साहित्यकार को जब पढ़ते हैं तो पढ़ने का उद्देश्य ये नहीं होता है कि हम उसको महिमा मंडित कर रहे हैं। उद्देश्य सिर्फ ये होता है कि हम उस उस रचनाकार, उस रचना के बहाने अपने समय की पीढ़ी को, अपने समय की रचनात्मकता को, अपने समय के महत्वपूर्ण संदर्भों से अपने समय के विद्यार्थियों को अवगत कराएं। अब ये उन्हें तय करना है कि उन्हें उनका रास्ता क्या होगा। उनके सामने विकल्प ही नहीं रहेगा, वो जानेंगे ही नहीं तो वो कैसे ये समझेंगे कि लोकप्रिय साहित्य का कोई समाजशास्त्र होता है।
जी।
जी।
और सर, जिस तरह से ये फिर से शामिल हुआ है चौथे सेमेस्टर में उन बच्चों के, छात्रों के, तो ये नहीं लगता है कि अ, शामिल करना अब अच्छी बात है, लोकप्रिय साहित्य जानकारी होनी चाहिए, पर कुछ बच्चों को ये भी लगेगा कि अ, एक तरह से अगर एक शब्द किया जाए कि हमारे ऊपर और प्रेशर बढ़ जाएगा पढ़ाई को लेकर, एक चैप्टर एक लेसन और बढ़ गया, इसको लेकर क्या कहें?
जी नहीं, ये बढ़ा नहीं है, एक पेपर कम ही हुआ है। नई शिक्षा नीति में ये था कि चार पाँच क्रेडिट के चार प्रश्न पत्र होंगे, उसमें एक प्रश्न पत्र पूरा शोध परियोजना का होगा, तो वो बच्चा चार ही पेपर पढ़ रहा है और उस विद्यार्थी के समक्ष अपने समय के जो ज्वलंत विषय हैं, जो महत्वपूर्ण विषय हैं, आप देखिए भारत के बाहर हिंदी गई तो हिंदी का एक बहुत बड़ा बाजार है। हिंदी निरंतर बढ़ रही है, विकसित हो रही है और विश्व में और एक वैश्विक भाषा बनने की ओर अग्रसर है। तो इस इसके लिए हमारी फिल्मों की भूमिका है, हमारे महत्वपूर्ण कालजयी रचनाकारों की भी भूमिका है, तो ऐसे लोकप्रिय रचनाकारों की भी भूमिका है जिन्होंने हिंदी को एक बड़े पैमाने पर एक बड़ी समाज के समक्ष विस्तार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अनन्या जी, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक हिंदी उपन्यास का जब प्रारंभ हुआ तो उस समय तिलस्मी और जासूसी उपन्यास खूब लिखे जाते थे, और जिसमें आप जानती होंगी देवकी नंदन खत्री का नाम, गोपाल राम गहमरी का नाम, इन लोगों ने बहुत सारे जासूसी और तिलस्मी उपन्यास लिखे। चंद्रकांता एक ऐसा ही उपन्यास है। और आपको मैं बताऊं कि हमारे आलोचकों ने, हमारे रचनाकारों ने ये बात कही है कि उस समय लोगों ने चंद्रकांता को पढ़ने के लिए हिंदी सीखी।
तो इससे चंद्रकांता एक लोकप्रिय रचना है, वर्दी वाला गुंडा भी एक लोकप्रिय रचना है। हरिवंश राय बच्चन की मधुशाला पाठ्यक्रमों में नहीं रहती है, लेकिन जो हिंदी से हिंदी के जो विद्यार्थी नहीं हैं वो भी कोई साहित्य जाने चाहे नहीं जाने, मधुशाला की पंक्तियाँ उनको याद हैं। वो बच्चन को सुनते हैं, रामधारी सिंह दिनकर को सुनते हैं, शिवानी को पढ़ते हैं। एक और महत्वपूर्ण रचना है गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती की, उस वो भी पाठ्यक्रमों में नहीं रहा है, लेकिन धर्मवीर भारती की वह रचना बहुत लोकप्रिय रही है। स्टॉल पर तमाम लोग खरीदते हुए, पढ़ते हुए पाए जाते हैं। आज भी आप प्रतियां देखेंगे तो इन इनकी बहुत सारी प्रतियां छपती हैं और बिकती हैं। अगर छप रही हैं, बिक रही हैं, लोग पढ़ रहे हैं, तो उनके उनकी जो साहित्यिक अभिरुचि है या उनकी जो ज्ञानात्मक चेतना है, उस साहित्यिक अभिरुचि और ज्ञानात्मक चेतना पर रिसर्च कहाँ होगी? जाहिर सी बात है यह रिसर्च उच्च शिक्षण संस्थानों में ही होगी। तो यह सोचकर हमने इस तरह के पाठ्यक्रम को चुना, इससे बच्चे के बौद्धिक क्षमता का विकास होगा। ये बच्चा गोरखनाथ को भी पढ़ रहा है, कबीर को भी पढ़ रहा है, हमारे समय के महत्वपूर्ण सामाजिक सांस्कृतिक आंदोलनों पर केंद्रित साहित्य को भी पढ़ रहा है और आधुनिक कविता भी पढ़ रहा है। सब कुछ पढ़ने के बावजूद ये एक जो जीवन का महत्वपूर्ण पक्ष है, जिसे हम कह सकते हैं कि अंधेरा पक्ष लोग कहते रहे हैं, जिसे लोग लुगदी साहित्य कहते रहे हैं, और बहुत सारे लोगों ने इसे जनप्रिय साहित्य कहा है। जो हिंदी का विद्यार्थी नहीं है वो भी इस तरह के उपन्यासों को आप देखेंगे कि कभी आप रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म पर बैठी हो तो किसी के हाथ में वेद प्रकाश शर्मा का उपन्यास दिख जाएगा, गुलशन नंदा का उपन्यास दिख जाएगा, मधुशाला दिख जाएगी। ऐसे ही तमाम रचनाएं। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस तरह की जो रचना होती है वो साहित्यिक भी होती है और इसके पीछे लोकप्रिय लोकप्रियता का अपना एक आकर्षण भी होता है। तो ये बात है और विद्यार्थी निश्चित रूप से उनके सामने विकल्प हैं, जो पढ़ना चाहेंगे पढ़ेंगे, जो नहीं पढ़ना चाहेंगे वो हिंदी पत्रकारिता, हिंदी जर्नलिज्म का पेपर पढ़ेंगे या सिनेमा और साहित्य का पढ़ेंगे। आप देखिए, सिनेमा और साहित्य बहुत कम विश्वविद्यालयों में अध्ययन अध्यापन का विषय है, लेकिन शुरू से ही सिनेमा का साहित्य से कितना घनिष्ठ रिश्ता रहा है और साहित्य की चेतना के विस्तार में, मनुष्यता के निर्माण में और समाज के निर्माण में एक समय में इन फिल्मों की क्या भूमिका थी, इन फिल्मों ने कैसे लोगों को संस्कारित किया है, जागृत किया है, लोगों की चेतना को कैसे विकसित किया है। लोग प्रेमचंद की रचना भी पढ़कर उनकी चेतना का विकास होता है, तो फिल्में, फिल्मों के माध्यम से भी उनका विकास होता है। तो प्रेमचंद की चेतना का अपना अपनी जगह है और इन फिल्मों की अपनी दुनिया है। आप देखती होंगी कि बाहर से अभी आ, मैं आपको बताऊं कि लगभग 16-17 वर्ष पहले की बात है, गोरखपुर विश्वविद्यालय में जापानी विद्यार्थियों का एक दल आया था। मुझे उन उन्हें इसी गोरखपुर विश्वविद्यालय के दीक्षा भवन में अपनी प्रस्तुति करनी थी। वो सब हिंदी के विद्यार्थी थे, लेकिन उन विद्यार्थियों ने क्या प्रस्तुत किया, फिल्मों के एक एक लाइन के गाने। तो अच्छा ये लगा कि जापान में अगर हिंदी गई और फिल्मों के माध्यम से गई, फिल्मों के साथ गई, तो यह हमारी हिंदी की ताकत है, यह भारत का गौरव है कि भारत की भाषा, भारत की संस्कृति का विकास हो रहा है।
सर, इतना अगर हिंदी की बात हुई है तो एक मेरा प्रश्न ये रहेगा कि जिस तरह से अंग्रेजी को लेकर लोग ज़्यादा महत्व देते हैं और हिंदी को थोड़ा कम देते हैं, अंग्रेजी जिसको आता है थोड़ा कम भी नॉलेज है, उसको जानकारी नहीं है, उसको भाषा अंग्रेजी आती है, और हिंदी वाला अगर मतलब एज एग्जांपल मैं बताऊं, अगर हिंदी का कोई व्यक्ति या छात्र बैठा है तो थोड़ा सा मतलब अधिकांश लोगों के अंदर सहम जाता है, अरे मुझे तो अंग्रेजी नहीं आता। तो इसको लेकर क्या कहना चाहेंगे कि अंग्रेजी की थोड़ी ज़्यादा ही महत्व देखने को आजकल मिल रहा है?
जी, दरअसल देखिए, उसका बड़ा कारण यह है, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। अंग्रेजी एक ऐसी भाषा है जो निरंतर अपने आप को अपडेट करती रही है। मैं आपको बताऊं कि यही लोकप्रिय पॉपुलर लिटरेचर नाम का पेपर अंग्रेजी विभाग में भी पढ़ाया जाता है, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में, और पिछले अनेक वर्षों से पढ़ाया जा रहा है। यह खबर नहीं बनी, यह न आलोचना की खबर बनी, न किसी तरह से रेखांकित हुई, लेकिन हिंदी विभाग ने, हिंदी विभाग के विभाग ने जैसे ही लोकप्रिय साहित्य का पेपर बनाया, वैसे ही समाज में एक बहुत सारे जो सुचितावादी और पवित्रतावादी लोग हैं, उनके कान खड़े हो गए। दरअसल हिंदी के विकास में और हिंदी के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा इसी तरह के सुचितावादी लोग हैं जो चाहते हैं हमारी हिंदी को कोई छुए ना, किसी के छूने से हमारी हिंदी गंदी हो जाएगी। जब तक हिंदी, अब आप अंग्रेजी में देखिए, अंग्रेजी में वो लोग बहुत पहले से काम कर रहे हैं, हिंदी में वो बाद में आया। तो जाहिर सी बात है, हिंदी को अगर आगे बढ़ना है, आगे जाना है, तो दुनिया की जितनी महत्वपूर्ण भाषाएं हैं उनके साथ संवाद स्थापित करना होगा और ये देखना होगा कि उनके अध्ययन अध्यापन की दुनिया कितनी बड़ी है और हम अपने आप को बड़ा करने के लिए उनसे और भी अधिक कितना समृद्ध साहित्य पढ़ा सकते हैं, रख सकते हैं। तो लेकिन जहाँ तक ये बात है कि अंग्रेजी चूँकि एक वैश्विक भाषा है और बड़े रोज़गार की भाषा है, लेकिन इस समय जो नई शिक्षा नीति आई है, उस नई शिक्षा नीति ने भारतीय भाषाओं के उन्नयन के लिए, भारतीय भाषाओं की गरिमा को बढ़ाने के लिए अनेक योजनाएँ शुरू की हैं, जिसमें भारतीय संस्कृति पर केंद्रित जो हमारी लोक भाषाएँ हैं, उन लोक भाषाओं का अध्ययन होगा और लोक संस्कृति का अध्ययन होगा और हम बच्चे जो हैं पहले से ही अपनी भाषा में पढ़ना लिखना शुरू करेंगे। तो मुझे लगता है कि बहुत जल्दी ये इस सोच में बदलाव आएगा कि अंग्रेज़ी बड़ी महत्वपूर्ण भाषा है और हिंदी और भारतीय भाषाएँ बहुत कमज़ोर हैं। निश्चित रूप से हिंदी का विस्तार हो रहा है, हिंदी दुनिया में महत्वपूर्ण हो रही है, तो उसके पीछे सिनेमा की भूमिका है, साहित्य की भूमिका है, हिंदी में जो बहुत समृद्ध वैचारिक साहित्य लिखा जा रहा है, उन सब की अपनी खास भूमिका है।
तो ये थे हमारे साथ दीपक प्रकाश त्यागी जी, जिन्होंने जिस तरह से बताया कि जो उपन्यास जो शामिल हुए हैं उसको लेकर इन्होंने सारी जानकारी दी कि बच्चों के पास बहुत सारे ऑप्शन है, छात्रों के पास, जिन्हें मन करेगा वही विषय लेंगे, जिन्हें नहीं मन करेगा वो दूसरा विषय लेके पढ़ेंगे। सबके अपने मन के ऊपर है, किसी के ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। और नई शिक्षा नीति के तहत ये लागू किया गया है। इसके ऊपर कोई ये भी नहीं है कि एक सिलेबस बढ़ गया है, बच्चे के ऊपर बोझ या फिर प्रेशर टाइप का होगा कि हमारे एग्जाम के टाइम हमें ज़्यादा अध्ययन करना पड़ेगा। इसी के साथ इन्होंने हिंदी और अंग्रेजी को लेकर भी बताया कि जिस तरह से हिंदी विकास कर रहा है, कुछ समय बाद जिस तरह से ये आने वाले कल में ही हो जाएगा कि हिंदी वाले बच्चे को कभी ये नहीं लगेगा कि हमें अंग्रेजी बहुत कम आता है और हिंदी में चाहे जितना भी जानकारी हो लेकिन हम कमज़ोर पड़ जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। और आज भी कहीं ना कहीं नहीं है उतना, लेकिन फिर भी कुछ लोग इसको इस कदर बना दिए हैं। साथ ही इन्होंने जीता जागता एग्जाम्पल दिया कि कुछ टाइम पहले जापान के कुछ छात्र विश्वविद्यालय में आए हुए थे, दीक्षा समारोह में कुछ उन लोगों का प्रोग्राम था जिसमें उन्होंने सिनेमा से लेकर जापान के बच्चों ने हिंदी फिल्म के कुछ लाइन बोले थे, जिसको लेकर काफ़ी वाहवाही भी वो लोग लूटे हुए थे। तो ये बहुत गर्व की बात है कि हिंदी हमारे जापान तक पहुंचा है। और ये हिंदी विभाग है, हिंदी विभाग निरंतर कुछ ना कुछ अनोखा करता जा रहा है। आगे चल के और भी ऐसे साहित्यकारों के उपन्यास जुड़ेंगे और जुड़ते रहेंगे और छात्रों को पसंद भी आएंगे। इसी के साथ मैं अनन्या मिश्रा आपसे विदा लेती हूँ। देखते रहिए जनता जंक्शन न्यूज़। जय हिंद।